हलो बच्छो नमस्ते बच्छो तो आज हम लोग एक न्यू चेप्टर पॉलूशन ऑफ एर जो कि खुलास एट का बच्चो स्टाट करने जा रहे हैं जो कि पी-ओ पॉलूशन ऑफ एयर न्यू चेप्टर जो कि क्लास क्लास एट है क्लास एटत और चेप्टर जो कि लास्ट एट्ट है पोलुशन आफ एर प्लॉसट्र एट चेप्टर एट हम लोग आज पढ़ने जा रहा बच्चो तो माइनर स्टडी में आप तो बहुत स्वागत है बच्चो इसी तरह से लाइक सब्सक्राइब और सेयर करते रहें और वेल आइकन बटने बच्चो इसको दवाना न भूले क्यों इसे से आप लोको आगे का जो की लेक्चर का नोटिफिकेशन उपर भाइट उता रहेगा तो हम लोगे स्टार्ट करते ह जो की पोलूशन ऑफ ययर है तो हम लोग यह ыप लुच्छन ऑफ एद लिक लिया बच्चो अब लोग जोकी पोलुशन ऑफ यह तर्था स्टार्ट करने बच्छों जो हम लोग का जो environment और समाज में होता है उसके बढ़े मुझे पढ़ने जा रहे हैं जो कि हम लोग कैसे उसको गंदगी फैलाते हैं और कैसे हम लोग जो अपना अर्थ उसको बचा सकते हैं तो उसके बढ़े में देखेंगे तो पहले pollution क्या होता है जो कि pollution का definition और साथ में समस्ते चलेंगे तो pollution pollution में लिखेंगे जो कि harmful harmful change in compound harmful change in compounds जो कि harmful changes हो जाता है जो compound हो गया उसमें जो changes आया है और जो environment में change हो जाता है उसको हम लोग pollution बोलते था हान फूल चेंजिंड कंपांड जो हम लोग यूज करते हैं जैसे cfc हो गया और भी कई सारे जो compound उसको उसको हम लोग चेंज हो गया जैसे पेट्रोल हो गया उसको हम लोग यूज करते तो उसमें से pollutants क्या होता है जो basic term है वह सब पढ़ लेते हैं बच्छो pollutants यह से भी जाएं में direct definition भी पूछा जाता है three numbers tout Pollutants क्या होता है तो फी serious chance the substance which change the substance which change the substance which the substance which change दी दी और निट्न के कंपोजेशनında अफ नेच्टिनरल एंवारोमेंट में-ट जो पी पलूटेंट्स कौया गया जिए सबस्टांस हो जěनगर दे कह एक हमारे निट्न पोजेशन है उसको अगर चेंज कर दे तो उसको मुलोग पलुटेंट्स बोलेंगे तो पॉल टेंट्स जो कि नेचुरल इन्वारिमेंट कॉल्ड एच पॉलू टेंट्स तो यह हमारा पॉलू टेंट्स हो गया है अब आगए देखते हैं और इसमें हम लोग एक्जामपल लिख लेते हैं सच जैसे कि जो कि स्मोक हो गया है सच आज स्मोक कि ड़स्ट स्मोक ड़स्ट पॉलुखिं पॉलूग है तो इह व्लैवग पॉलूग है जिए तो आयगा तर्म देखेंगे बच्चों तो आएक हम लोग अगला टर्म देखेंगा बच्चों जोकि एटमुस्फियर तो एट्मोश्फियर के बारे में लिखेंगे एट्टी एट्मोश्फियर यह आप लोग को बच्छो शाथ में नोटबुक और पेन लेकर बैठना है कि आप लोग समझते रहें यह आपका चेप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा और साथ में आपका नूट्स भी कंप्लीट हो तो एट्मोश्फियर था इसमें लिखेंगे दी लेयर आफ एयर एर एराउंड दी आर्थ इज कॉल्ड एट्मोश्फियर जो की एट्मोश्फियर का जो एयर का जो लेयर होता है हमारे अर्थ में उसको हम लोग हमारे अर्थ के जो एयर का लेयर हुआ हमारे अर्थ एट्मोस्फियर में उसको हम लोग एट्मोस्फियर बोल जो कि हमारे अर्थ में जो भी लेयर है एयर का उसको हम लोग एट्मोस्फियर बोलेंगे और आगे हम लोग एट्मोस्फियर हो गया और एयर एर क्या होता है तो एक बारह में लिखेंगे एर की इस दी मिक्शिर ऑफ ग्येंड डॉप ग्यासे जो कि एडिफेंट्प गैसे सैं उसका जो मिक्शिर होता है цы भाद्वाल की गलानज़ा दीफार होता है उसका जोसमाद होकार सभी 7 płनाता है और आगे जो की composition of air composition of air heading डालना है और इसमें हम लोग देखेंगे कि कितना कितना composition of air में तो इसमें जो की air contain 70% जो की nitrogen हो गया 70% nitrogen यह फर्स्ट और सकेंड में जो की 21% oxygen 21% oxygen हो गया तो टूटल हमारे अटमस में पेर तो 21% oxygen हो था और 70% जो की nitrogen हो गया इसमें 0.03% carbon and 0.03% carbon dioxide हो गया जो की फोर्थ में लिखेंगे and other gases along with water वैपर के साथ and dust और आगे हम लोग देखेंगे जो की air pollution के बारे में लिखेंगे बच्चो तो यहां तक हमने देखिया जो की pollution pollutant atmosphere air और उसका जो composition है वो हमारे atmosphere में कितना पाया जाता है और अगला heading डालना है जो की air pollution के बारे में देखते हैं air pollution क्या होता है तो air pollution जो की unwanted change हो गया है which harmful जो air pollution जो की हम लोग air ही oxygen इनहेल करते हैं और carbon dioxide हेल करते हैं बच्चो तो जब हमारा अगर pollution यानि air में अगर गंदी होगा तो हम लोग बीमार तो परेंगे ही तो उसके बारे में हम लोग आगे देखने जा रहे है जो की air pollution क्या होता है तो अगला heading डालना है जो की air pollution air pollution और इसके बारे में air pollution क्या होता है तो air pollution में लोग को लिखना है जो की unwanted unwanted change unwanted change which is harmful for living and non-living के लिए जो की harmful हो यहां हमने देखे लिए तो हमने अभी तो क्या-क्या पड़ा बच्चों जो की air pollution pollutants atmosphere एयर जो को उसका composition और यह एयर pollution और अगला हम लोग जो की अगला है देखेंगे जो की causes of air pollution के बारे में हम लोग लिखते हैं को जेज आफ एयर पॉलूशन जो की एयर पॉलूशन किस कारण होता है जो क्या में कोजे और पॉलूशन का तो इसके बारे में देखते हैं तो इसमें हम लोग लिखेंगे तो कि first एकसेशिव बरनिंग एकसेशिव बरनिंग और जो की कुछ ज़्यादा ही जो fossil फुल होता है फॉसका हम लोग जलाते हैं तो उसी के कऱणा है तो एकसेशी बर्निंग उफ फॉसिल फियल्स जैसे फॉसिल्स कोन हो गया जैसे कोल हो गया एकसेशी बर्नी के करणा केरोसीन फ्रोम फेकेट्रियमा और डीजल और डीजल जो कि फॉस्सील हो गहा है जो की एक्सेसिव बर्निंग यानि कुछ ज्यादा ही उसका ही उसका यूश करते हैं और जैसे कोBen लोग एकेटरोशल फ्रोम जो निकलता है एर उसका जो पॉलूशन जो जला हुआ जो प्रड़क्ट निकलता है उसमें वह कमपाउंड उसको हम लोग कि इसमें एर कोजेज में बोल सकते हैं और अगला लिखेंगे जो कि सकेंड इसमें जो कि यह में कारण होगी एक सेसी बनिंग और फॉसिल फ्यूल और सकेंड जो हो गया है स्मोक जो कि स्मोक फैक्टरीशन इकलता है फैक्टरीच एंड वेहिकल से वेहिकल्स यह लिए वेहिकल्स और थार्ड लिख सकते हैं जो कि यूच ओफ शटेन यूज अफ सटेन सब्स्ट्राणसेश यूज अब सटेन सब्स्ट्रांसेश जैसे क्लोरो फ्लोरो फॉलोरो कारवन अगला लिखेंगे जो कि कारवन मोनोक्साइट तो अगला इडिंग लिखेंगे जो कि कारवन मोनो ओक्साइड हो गया तिसमें लिखेंगे कारवन मोनो ओक्साइड में जो कि its molecular formula its molecular formula its carbon monoxide जो कि its it's highly reactive होता है जो कारवन मुन और उक्षाइड हो था है इसका अमालिक फुरास्य और यह हो गया है हाइली रियक्टिब कारवन मुन और व्याइड में सो हम तो इटिटिच जो इसलिए यह हाइली पॉइजन सुथा इस से देथ भी हो सकता है बच्चो कारम नोक्साइड अगर अधिकतर मातरा में हम लोग और इनहेल कर ले तो तो यह हो गया हाइली पोईजनस और अगला एडिंग है जो कि हान्फूल इफेक्ट अब कार्बन मोनोक्साइड वो लिखते हैं तो यहां पर हान्फूल इफेक्ट ऑफ कारबन मोनोक्साइड इसके बारे में अब हम लोग जो कि हान्फूल यह तो हो गया जो एर पोलूशन कोज करता है अब जो कि हम लोग जो हान्फूल जो कि कारबन मोनोक्साइड हम लोग यूज करते हैं उसका हम लोग को दिली लाइफ दो इसे में और हमारे अर्थ पर क्या उसका परभा परतád उसका जो हमारे लिए कॉन सा हर्म करता है"! जो कि हानी पहुंचाता है तो इस में हमलोग जो कि harmful effects of carbon monoxide में क्यों कि First point हम लोग लिखेंगे carbon monoxide आप च्छाईड कर नो अ conventional bit कार मोट करते हैं तो तो क्राम मोटा मोटाज़द बिए उल्वेन परि incremental इन जब लोग मैस करता हैं तो अघर यह हमारे जो की शास्त के सात मिलकर हमारे जो हम लोग हावा लेते हैं कि जो एर इनेल करता हुषके वर साथ यह मिक्स हो गया तो हमारे अंदर में जो की हम लोग लिखते हैं और समझते चलेंगे तो इन इट तो यह रियक्ट करता है हमारे इस गज़्ट जो हमारे बाड़ी में हमोगलोबिन पाए जाता हुश्य और यह करके क्या फोर्म करता हैistant react करता है I am og living to form %oh to form a other už प्रma फ्रमर परमा नेन्ट फ्रमर मनेंुट कंपाउंड मना था परमा नेन्ट कंपाउंड प्रमानेंट कंपाउंड मना था ऊसको हम लोग क्या बलते हैं कारबोक्षी हामोगलोविन बोलते हैं कार्बोक्षी है हामोगलोविन और अगला जो कि डियू टू डियू टू डियू टू दिस अ चंब के आ यहां हो गया जो कि फस्धिक जब लूग ब्रेट करते या जो की यह करते हैं सांस लेते तो सांस लीने पर जो के हमारे अं दर कार्बो मुनाक्षाई है चला गया तो कि क्या बनाता है का पर्मामेंक्ट कंपाउंड नाता और प्रानामेंर कंपाॉंट को क्या वệnतो है C अगर अगर मोशनीन अनल कराईलता है तो यह खाले वञन सेट कि उसका नाम कर्बोक्सी हमो गलोविन बोलता है जो की इसे हम लोग को देत या मड़ भी जाता है बच्चो तो यह था फरस्ट पांड जो की हांफुल इफेक्ट और कारवन मोनोक्साइड का जो कि हांफुल इफेक्ट क्या है जब हम लोग ब्रेथ करते हैं तो हमारे अंदर सांस के ठुह यह इनल करते हैं जो की कारभ Science कि चला जाता है और उक्षिजन के साथ जा कर जो हम लोग जब हमारे अंदर Mang को जाता है यह मिलकर करता हैा Carbon Monocidesяла कि हमोग्ळोविन के साथ मिलकर यह प्रकन करता है यह क्या जब Ann cabin Bolgon चाहिए है चाहिए बड़ा मोसध्य टाइट है टो ये मोग आगला है पौइंट लिखते है मकी अ जो कि नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा बच्चो नेक्स्ट पॉइंट लिखने कि कि तो नेक्स्ट फइंट में क्या देखेंगे जो कि higher concentration अगर ज्यादा concentration में हो carbon monoxide का अगर ज्यादा concentration हो तो उसके क्या होता है तो उसके बारे में हम लोग अगला point स्वरी बच्चो जो कि next point हम लोग second point यहाँ पे लिखते है जब कि अगर higher concentration हो higher concentration higher concentration of carbon monoxide carbon monoxide carbon monoxide carbon monoxide तो क्या होगा in atmosphere में atmosphere तो effect क्या करेगा effect the growth effect the growth of plant पर जो कि carbon monoxide का ज्यादा concentration में हो तो वह क्या करेगा जो कि हमारे atmosphere में जो कि plant का growth होता उस पर effect करेगा यह plant का growth पर effect डालेगा जो कि बढ़ने अच्छे से growth नहीं होने देगा अच्छे से growth नहीं होगा तो बच्छों लोग जो कि oxygen लेते हैं जो कि हम लोग oxygen लेते और carbon dioxide छोड़ते हैं तो जो कि यहां जो हाइयर कंसंट्रेशन और carbon monoxide का अगर हमारे atmosphere में हो गया तो अब हम लोग जो कि yes two point तो अब हम लोग अगला heading डालेंगे जो कि nitrogen dioxide के बारे में nitrogen dye nitrogen dioxide nitrogen dioxide और इसमें हम लोग देखेंगे जो कि nitrogen dioxide में it is a non-metallic it is a non-metallic oxide होता है non-metallic oxide of molecule cooler और इसका जो molecular formula होता है वो nitrogen dioxide का NO2 होता है और it is produced जो कि क्या produce करता है combustion it is produced combustion of जो कि petrol जलने का या उसका जो combustion होता है combustion या गैस और लीन अगर वो जलता है तो क्या produce nitrogen dioxide produce करता है NO2 और जो कि nitrogen dioxide का harmful effect क्या होता वो देखेंगे तो आग लाइडिंग डालेंगे जो कि harmful effect of nitrogen harmful effect of nitrogen dioxide तो इसमें हम लोग लेखेंगे जो कि first point higher concentration higher concentration of nitrogen dioxide nitrogen dioxide nitrogen dioxide retard rate of photosynthesis का जो process रहता है उसमें यह संचे प्या रोकने का कायम करता है जो कि nitrogen dioxide और higher जो कि nitrogen dioxide का हमारे atmosphere में और high उसका concentration high हो गया तो क्या plant photosynthesis करता है उसको retard करेगा जो कि अच्छा से जो कि photosynthesis को होने नहीं देगा और इसी में हम लोग second point लिख सकते हैं और जो कि अगर लाए एक और है heading वह पढ़ेंगे वह इसके बाद अगले lecture में हम लोग देखेंगे बच्चो it causes breathing जो कि बहुत सारा student का वह मांगे बच्चो कि वह शराब थोड़े कम लेक्चर यानि एक ट्वपी करके बनाईए और बहुत यानि कम समय के लिए बनाईए तो मैं आप सभी जो कि आधे आधे गंटा के लेक्चर बनाऊंगा बच्चो वाटो तो आगए दुषवक्च काम के बात करतें लोकि क्या कोज करता splend hesitant breathing in a human जो कि breathing में ब्रीजिग होता इस clothing ब्रीजिग में और इस Nhलोको जो कि काई शार का जो बीमारी या breathing breathing से प्र responded वह मतवा रोता है तो cciones ब्रीढ़ने में ठीक् democrats होती है और अगला जो कि श्मॉग है श्मॉग के बारे में देखेंगे तो अगला एडिंग श्मॉग के बारे में श्मॉग क्या होता है तो इसमें हम लोग जो यह बनता है कि श्मॉग जो होगी है यह वच्चो श्मॉग और प्लस फॉग को रियक्शन यानि इस दोनों में रियक्शन होता है यह मिलकर जो कि स्मॉग बनाता है यह दोनों मिलकर स्मॉग प्लस फॉग मिलकर यह स्मॉग और इसको इसका डिफने से ने स्मॉग क्या होता है तो यही जो लिखें तो दी मिक्चर यहां पर यह तो बहु आंडस्ट फोग जो की मिक्च्र होता किसका स्मोग और-फोग और यह के फार्म होता है काured क्यो यह विन्टर में होता तो उन्टर में होगा वी ब lacet स्यॉजिए उसको लो क्या नाम देनगे कहती इसमोग नाम देंगे हैं तो यह हमारा मझा हो गया तो और यह कॉज किसे इसमें इसका कॉज भी नीचे प्राग्राम तो इट कॉज यह क्या करता है जो कि डिजी जेज हम कॉज करता है किसे रिलेटेड कॉज डिजेज डिलेटिंग रिलेटिंग टू जो कि हमारा लंग्स से यह इसमोग है वो कॉज करता है तू रिलेटेड टू लंग्स जैसे कि डिलेटेड लंग्स के जो बीमारी होता है वो कौन हो गया जैसे ब्रोंकाइटिस हो गया यह बीमारी हो गया लंग्स से रिलेटेड अस्थामा हो गया अस्थाम गल्ब जो पक्रणेज से हम लोगों की आज से स्पाइटर्टे। जैसरी की नायओ कि है तह यह सब chem होती है तो आभ के लिए इतने बच्चों नुह सते बच्चों फीर से अग्ले ट्रें में हम लोग सी एप सी के आगे जो की बात करेंगे तो माइन एश्टेन में आप लोगा बहुत-बहुत स्वागत है इसी तरह से लाइक सब्सक्राइब और सेयर करते रहें और वेल आइकन बटन दबाना नहीं बुरे बच्चो तो अगरे अल्चेन में लोग फिट से सी एप सी के साथ मिलत तो अभी के लिए इतना है बच्चो नमस्ते बच्चो